हेलो एवरीवन, आज हम डिस्कस करने वाले हैं Tezpur University के CUET के फॉर्म के बारे में बात करने वाले हैं। सब्जेक्ट्स आपको कैसे चूज़ करने हैं, फॉर्म आपको कैसे फिल करना है, सारा हम इस वीडियो में एक एक करके डिस्कस करने वाले हैं और सेपरेट फॉर्म आपको कब फिल करना है। सबसे पहले तो आपको CUET की साइट पे विजिट करना है, C U E T dot Samarth dot A C dot in. जैसे ही आप CUET की साइट पे विजिट करेंगे इस तरीके से पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको होम का ऑप्शन दिख रहा होगा और ये रहे आपके पेंसिल्स वाले आइकन। आपको इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। यहाँ पे आपको यूनिवर्सिटीज़ की लिस्ट देखने को मिलेगी, तो यूनिवर्सिटीज़ पे आपको क्लिक करना है और इसमें आपको चेक करना है Tezpur University. तो चलिए मैं आपको यहाँ पे दिखाया तो, तो स्क्रॉल डाउन करके जब आप नीचे आएंगे तो यहाँ पे आपको ये Tezpur University दिख जाएगी और फिर आपको इसी लिंक पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पे क्लिक करेंगे एक नया पेज ओपन होगा। यहाँ से आप यूनिवर्सिटीज़ वेबसाइट्स और यहाँ पे आपको कोर्स वाइज एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया दिया हुआ है। तो जिस भी कोर्स में आपको एडमिशन लेना है उस कोर्स का आपको एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया ज़रूर चेक करना है। जैसे आपको integrated MSc in chemistry 5 years वाला, तो सेक्शन वन ए से आपको इंग्लिश चूज़ करना ही पड़ेगा और सेक्शन टू से केमिस्ट्री। Question Paper चैनल्स पे अपलोड है प्रीवियस ईयर के, आप देख सकते हैं किस तरीके के क्वेश्चन पूछे गए। ऐसे ही फिजिक्स में आपको एडमिशन लेना है तो सेक्शन वन ए से इंग्लिश, सेक्शन टू से फिजिक्स। इस तरीके से यहाँ पे आपको मैथमेटिक्स में एडमिशन लेना है तो सेक्शन वन ए से इंग्लिश और सेक्शन टू से मैथमेटिक्स। दोनों सब्जेक्ट्स आपको चूज़ करने हैं जिस सब्जेक्ट्स के रिक्वायरमेंट है। यहाँ पे बी एस सी बी एड्स के लिए तो हर कोर्स का यहाँ पे आपको दिया हुआ है सर्टिफिकेट, ठीक है। और उसके बाद ऊपर जो है यहाँ पे आपको जो है इंटीग्रेटेड एमएससी एमकॉम के लिए सेक्शन वन ए से इंग्लिश और सेक्शन टू से एनी वन सब्जेक्ट्स आपको इसमें से चूज़ कर लेना है। अब आपको क्या-क्या करना है, सबसे पहले आपको CUET का फॉर्म फिल करना है। फॉर्म की वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा कि किस तरीके से आपको फॉर्म फिल करना है। फॉर्म में आपको इस यूनिवर्सिटीज़ को भी सिलेक्ट करना है, जिस कोर्स में एडमिशन लेना है उस कोर्स को सिलेक्ट करना है और वही सब्जेक्ट चूज़ करना है जो कि यूनिवर्सिटीज़ ने रिक्वायर्ड किए हैं, ठीक है। फिर क्या होगा, फिर आपको CUET का एंट्रेंस देना है जो कि मई के एंड में, और उसके बाद CUET का रिजल्ट आएगा और उसके बाद आपको सेपरेट यूनिवर्सिटीज़ का फॉर्म भी आपको फिल करना है। जैसे ही सेपरेट यूनिवर्सिटीज़ का फॉर्म रिलीज़ होगा वो भी आपको फिल करना है और किससे फिल करना होगा सब आपको वो भी टाइम टू टाइम अपडेट कर दिया जाएगा। Thank you.